मित्रों फिर हम स्टार्ट करते हैं एक हो नेमिंग का एक हो टॉपिक और वह है नेमिंग ऑफ असे घलाइट एसिट को समझते एसिट का मतलब acid C double OH और halide का मतलब OH को आपने halogen से रिप्लेस किया है तो पहले तो heading डालेगा हमारा naming of acid halide naming of acid halide करें start कैसे हम सोच पा रहे हैं यहाँ पर हमारे पास R C double bond O OH plus acid कोई सा भी है halo acids ले लिए हमने समझ में आ रहा है जिसमें hydrogen और halogen उसको बोलते हैं halo acid ठीक है और जब यह halo acids हो रहा है इसमें से यह OH और यह अलग हुआ तो हमारे को जो compound मिलेगा वो कौन सा मिलेगा हमारे को R C double bond O C L और इसको बोलेंगे acid halide acid halide क्योंकि यहाँ chlorine है तो chloride bromine होता bromide तो यह हो गया acid halide तो naming of acid halide अब इस तरह की naming हमें कर नहीं है तो चलिए naming हमारे को function group कैसा दिखेगा आपको दिखाई देगा R C double bond O C L तो R C double O C L कितने function group है 2 या 1 अब इसको यह मैं सूचना यह LDI यह ketone में से कुछ और होगा तो यह क्या हो जाएगा hello carbon Nile यह हमारे पास क्या हो जाएगा prefix की naming हमेशा prefix में इस तरह से जाते हैं हमने ऐसा ester में भी देखा था देखा था ना hello carbon अब आताता है suffix attracted by suffix अगर यही बड़ा भगवान यही है तो फिर कैसे सोचोगे आप मैं ऐसे सोचँगा की यहां पर दो बाते हो सकती है या То carbon main chain में आ जाए या न आ आ जाए दोइ बाते होती है अगर carbon main chain में आ गया तो नाम क्या होगा इस तरह से होगा हम इसको बोलेंगे क्लोरो क्या बोलेंगे इसको ओयल हैलाइट दो बाते हो सकती है ओयल हैलाइट यानि ओयल हैलाइट और दूसरा हो सकता है हमारे पास की ओयल हैलाइट यानि की कार्बन काम में आ रहा है में चेन में नहीं तो हपन क्या बोलेंगे कार्बन नहीं आ रहा है तो कार्बोनाइल है लाइट कार्बोनाइट में कार्बोनाइल क्लोराइड हो सकता है कुछ भी हो सकता है तो शुरू करें दूसरा नाम कार्बोनाइट है लाइट तो इसका आयूपेसी नेम क्या होगा? आयूपेसी नेम आयूपेसी नेम हमारे पास होगा अलके नोयल अलके नोयल हालाइट या अलके कार्बो नाइल हालाइट और अच्छे से तो आपको तब समझ में आएगा जब आप एक्जामपल देखेंगे कुछ एके एक्जामपल नमबर वन बहुत इजी एक्जामपल मैंने लिया है क्या लग रहा है आपको? मेन फंक्शन गूप यह है? पहले तो यह देखें फिर नमरिंग करे 123 क्या फंक्शन कार्बण जो है वो मेन छेन में काउंट हो रहा है? तो क्या नाम होगा इसको? प्रोपेनोरस्ट कलोराइट तो इसका नाम होजाएगा आपके लिए प्रोपेनोयल प्रोपेनोईल कलो रहा है? नेक्स एक्जाम्पल इसको कैसे देखेंगे आउपर यहां कितने कार्बान है वन टू थ्री फोर तो कैसे होगा ब्यूट पहले हमरे पास कोई लोकेंट है हा फोर ब्रोमो फोर ब्रोमो ब्यूट टू इन नोल टू इनोल क्लोराइड इसी है कोई ज्यादा खास दिक्कत नहीं आ रही है कुछ और एक्जाम्पल लेते हैं अगर हमारा एक्जाम्पल कुछ इस तरह का है C O C L तो क्या यहाँ पर C काउंट हो पा रहा है में चैन में नहीं तो क्या बोलेंगे यहाँ पर साइक्लो हेक्जेन कार्बोनाइल क्लोराइड और अगर एक्जाम्पल लेते हैं नहीं यहाँ से वन अब ब्रोमीन को प्राइटी देंगे या डबल बोन को डबल बोन को डबल बोन कहां से पहले आ रहा है 1,2,1,2 दोनों तरह से रहा है तो फिर थर्ड नमबर प्राइटी किसके जाएगे? ब्रोमीन की 1, 2, 3 तो यह हो जाएगा हमारा 2-Bromo Cycloprop 2-Ein 2-Ein Carbonyl या Carbonyl Chloride यह हमारा IUPAC name हो रहा है तो बहुत आसान है टफ है क्या? नई अगर आपके पास इस तरह का कोई compound है जिसमें COOHB है और COOCLB है और BRB है तो इसका IUPAC name आप किस तरह से देंगे? सबसे पहला तो यह fix है 1, 2, नहीं इदर से कोई आ रहा है? BROMINE और इदर से यह आ रहा है तो किस को प्राइटी देंगे? BROMINE को क्यों क्योंकि दोनों ही अब क्या बन चुके है? लोकेंट जब बड़े बगवान है तो छोटे बगवान भी क्या बन जाते है? लोकेंट इंसान की तरह तो अब BROMINE क्योंकि अलफाबेटिकली फास्ट है 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो क्या यह नम्मनिंग सही है? हाँ या ना? बिलकुल सही है गलत आपन करते ही नहीं है क्या होगा? क्लोरो कार्बोनाइल क्लोरो कार्बोनाइल साइक्लो हैक्स कार्बोकसिलिक एसेड हाँ बिटा? हैक्जेन है, बिलकुल साइक्लो हैक्जेन कार्बोकसिलिक एसेड तो आपको यह चीज अच्छ समझ में आ गई बस मुझे आपको ही समझाना है तो क्या यहाँ कोई दिक्कत एक्जामपल फाइट तक कुछ और एक्जामपल की प्रैक्टिस कर रहा हूँगा मैं आपसे पहले इनको लिख लीजे देखिए छोटे मोठे एक्जामपल है जो की कार्वोनाइल एसिड हैलाइट को लेते वे बनाएगा है यहाँ दो तरह के फॉंक्शन गूप है कौन सीनियर है तो नमरी यहीं से होगी 1,2,3 फोर देने की जोरत नहीं है क्योंकि आप वो पूरा अपने हाँ में क्या बनेगा एक लोकेंड बनेगा तो इसका आंसर क्या होगा थ्री पे क्या नाम है इसका क्लोरो क्लोरो और कार्वोनाइल अगर यहां पर भी कहीं किलॉरीन होता Suppose यहां पर मैंने एक किलॉरीन लगा दिया होता तो three किलोरो कार्बोनाईल अलग आता और फिर उसके अलावा क्या आता two किलोरो ये भी लिखना परता यानि दोनों किलोरो को डाई किलोरो नहीं लिख सकते वो अलग लोकेंट है, यह अलग लोकेंट है, आरी यह बार समझ में, तो 2 कलोर हो, फिर 2 कलोर हाता है, 1, 2, 3, क्या नाम होता है, 3 का, प्रो-पे-नॉइक-एसिट, यह इसका नाम बन जाता, इजी है, बहुत इजी है, कोई ज्यादा दिमांग नहीं लगाना, अब यहां देख है, तो क्या होगा यह, 2 कलोरो कार्बोनाइल, 2 कलोरो कार्बोनाइल, पैंट, 3 इन, 3 इन, 3 इन, ओईक-एसिट, हाँ यह ना, सो इजी, कोई ज्यादा दिमांग नहीं लगाना, इस कंपाउंड को देखते हैं, इस में सम्पाउंड को देखते हैं, सबसे बड़ा तो यह ही है, एसिड हैलाइट, यह एसिड हैलाइट है, तो नमबर वन यहां से, नमबर टू, 3, 4, 5, 6, क्योंकि फंक्शन गुप के बाद जो सबसे प्राइटी होती है, सबसे जादा वो किसके होती है, डबल बॉंड, यानि मल्टिपल बॉंड की, तो मेरे लिए यहां पर क्या हो जाएगा, 6, Bromo, 6, Bromo, 5, Chloro, Cyclo, Hex, Cyclo, Hex, 2, In, 2, In, हाँ बेटा, कार्बोनील क्लोराइट, क्यों बोल रहा है, क्योंकि कार्बन काउंट नहीं हो पा रहा है, कार्बोनील क्लोराइट, सही है, कार्बोनील क्लोराइट हमारे पास हो गया, यहां पर, कौन बड़ा फंक्शन गोप है, एस्टर, very good, एस्टर नमबर 1, 2, 3, 4, 5, 6, एस्टर के बाद कौन सबसे बड़ी चीज आएगी मुल्टिपल बॉन अब किस तरह से नाम देंगे हम शिक्स ब्रोमो शिक्स ब्रोमो फाइफ क्लोरो कार्बोनिल आगे साइक्लो हैग्स साइक्लो हैग्स थ्री इन कार्बो नायल या कार्बोनिल क्लोराइट सबसे पहले लिघ दिया तो समय बीट च्री आफ कि हमारे लिए तो फंक्ष्ण गूप क्या होगया सट अगया तो थ्री इन और इताइल सब मिथाइल पैसले सबसे पहले आएगा तो मिथाइल की हमारे लिए तो सबसे पहले हैगा末िर उसके बात सब कुछ अब बचा क्या हो कार्बॉक्सीलेट क्यों कि इसका कार्बन काउंट नहीं हुआ है कार्बॉक्सीलेट बिल्कुल सही है कार्बॉक्सीलेट अब इधर देखिए इसमें तो आपके पास सबसे बड़ा ग्रूप 1 2 3 4 5 6 ओएक ऐसे लास में दिखनाता है लेकिन उससे पहले यह रहेगा क्लोरो और यह रहेगा मिठोक्सी सी पहले आता है तो इसका नाम होगा फाइफ क्लोरो कार्बोनिल एक काम हो गया फिर किसका नाम रखना है सिक्स मेथोक्सी कार्बोनिल कार्बोनिल आगे साइक्लो हैक्स थ्री इन थ्री एट हुए थ्री इन नौईक एसिड अच्छा क्यों क्योंकि उसका काम नहीं हो रहा थ्री इन कार्बोक्सी सिलिक एसिड साही है इधर देखिए नम्मरिंग कैसे कर रहे हैं वन टू थ्री क्योंकि तीनों पर हैं हम तीनों को कवर करना चाहते हैं तो क्या हो जाएगा इसका नाम प्रॉप पेन वन कॉमा टू कॉमा थ्री ट्राई ट्राई कार्बोनिल क्लोराइट कार्बोनिल क्लोराइट यहां हमारे लिए क्या होगा नम्मरिंग वन टू थ्री क्योंकि दो फंक्शन को पर दोनों को पहले लेना हमारी जरूरत है थ्री क्लोरो आगे थ्री क्लोरो कार्बोनिल साइक्लो साइक्लो प्रॉप पेन आपको समझ में आ गया इसका नाम क्या होगा इसमें वन टू थ्री फोर फाइफ क्योंकि हम सब को ले सकते हैं सारे फंक्शन ग्रूप को ले सकते हैं सी हो सी हो दिया आप फंक्शन ग्रूप नहीं है तो इसका नाम क्या होगा वन टू थ्री ट्री पर क्या होगा छ प्री पर होगा आपके पास छ्री डीकलो रो कार्बोन आल त्रीकलो क्लोर कार्बोन आईल अब आगे पेंटेन डी जा Kern डी रीकक sínd बस सभी है आगई बास में हम रखें यहां पर